नमस्कार आप देख रहें नेक्सना एलाइफ और मैं हूँ आपके साथ अंकेता मिश्वराव बॉबी देओल के करियर के बारे में तो सभी जानते हैं कि कैसा उनका करियर रहा यूँ तो धर्मिंद्र जितना करियर ना तो बॉबी देओल का चमका और ना ही सनी देओल का हाँ ये बात तो जरूर कहीं जा सकती है कि सनी देओल ने बॉबी देओल से कुछ जादा नाम कमाया वहीं अगर बॉबी की बात करें तो बॉबी के हिस्से में जादतर फ्लॉप फिल्में गई हैं ऐसे में बॉबी देओल का करियर आखिर किस मुकाम पर है और क्यों आखिर उनके करियर को फ्लॉप माना जाता है कौन है उनके करियर को फ्लॉप करने की असली वज़ा उसके लिए देखे रिबॉट देखी जा सकती है जहां अश्रम में उन्होंने विलन का गिर्धार निभाया था बॉवे देवल अपने आने वाले फिल्म में नेगिटिव वोल में दिखने वाले हैं इतना ही नहीं हैंडसब और डेशिंग हीरो के होते कोई आखिर वो विलन क्यूं बन रही हैं इसके बारे में सब ही जाना चाहते हैं बॉवे देवल जब अपने करियर के पीक पर थी तब बतौर लीड उन्होंने दो ऐसी फिल्में दी जिसने बाजी मार ली फिल्म के करियर में काफी बड़ा उलेट फेर भी हुआ दोनों फिल्मी बॉक्स ओफिस पर हिट गए थी लेकिन विलन बने दो एक्टर्स उनके रूल पर हावी बन गए बाद में जब बॉवी ने हीरो के रूप में काम किया तो उनकी फिल्मी खास कमाल ना दिखा पाई बॉवी दियूर उन तोनों नामी फिल्म अजनभी और हमराज है इस फिल्म में उन्होंने अक्टिंग की थी अजनभी में बॉवी दियूर के साथ करीना और विपाशा पासू और अक्षे कुमार थे फिल्म में अक्षे विलन बने थे, फिल्म हिट हुई थी लेकिन बाजी अक्षे ने मार ली इसके अलावा अगरे साल, साल 2002 में हम राज बड़े पर्दे पर आई इसमें अक्षे खन्ना विलन बने, लाव ट्राइंगल और सस्पेंस वाले इस फिल्म में ओडियंस ने खोग अक्षे खन्ना और अमीशा पतेल को पसंद किया और सक्सस भी उन्ही के हाथों में गई, बॉबी ने ओल की के दोनों फिल्म में हिट गई, लेकिन इसके बाद अपने को छोड़ करके उनकी कोई भी फिल्म नहीं चली अब बॉबी एनिमल में बतोर विलन नज़र आ रही है, फिर एक सूर्या स्टार कंगवा और पावन कल्यान स्टार हरी हरा वीरा मलू में विलन के रूप में को नज़र आएंगे यानि कि पूरे तरीके से ये कहा जाए तो दो फिल्मों में दो विलन्स ने बॉबी की केटार को बॉबी के करियर को पूरी तरीके से खत्म कर दिया, जिसके बाद अब उन्हीं खुद विलन के रूप में परदे पर उतरना पड़ रहा है तो देखा इस रूपोर्ट में कि कैसे उनके करियर को फ्लॉप करने की वज़ा उनके एक रोल को मानी जाती है, हाला कि बॉबी की बात करें तो बॉबी अब ओटी टी पर जितना अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, शायद फिल्मों में उतना अच्छा ना कर पाए, लेकिन ओटी टी में उन्होंने बखो भी अपने रोल को आजमाया है, वो एक ऐसे करदार में धल जाते हैं, जहां मुश्किल से मुश्किल काम उनके लिए आसान हो जाता है, फिलाल अगर बात करें बॉबी दियोल की फिल्म की तो अनिमल अब जल्द ही इंटर्टेन करने के लिए आने वाली है और एनिमल में जिस तरीके का किरदार बॉबी दियोल का है उसे भी खुंखार माना जा रहा है, अब देखना यह है कि बॉबी को इस फिल्म से कितना अच्छा रिस्पॉंस बलता है, फ्लालेस वीडियो में इतना ही देखते हैं, नेक्स ट्राइं लाइफ